जब सपने की बात आती है और बड़े सपने की बात आती है तो मैं दोस्तों कहूंगा ये सपना आपका क्लियर होना चाहिए। उसका टर्नओवर 5000 करोड़ है, मेरी कंपनी का टर्नओवर होगा 5010 करोड़, या उसकी कंपनी में 500 लोग हैं, मेरी कंपनी में 50,000 लोग होंगे, या ऐसा आपको डेफिनेशन देना पड़ेगा। क्योंकि जैसे ही आपने कहा मुझे रेलवे के अंदर बिजनेसमैन बनना है, तो कई रेलवे से रिलेटेड बिजनेसमैन होंगे जो सिर्फ 1 करोड़ रुपया साल का कमा रहे हैं। आपको अगर बड़ा बनना है, it has to be powerful, compelling and clear also. एक क्लियर सपना होना चाहिए। Anybody else who would like to share with me their dream please? One more person. सबके सपने होने चाहिए। Yes dear, I want you to share. You want to be a CID officer? Give him a big round of applause please. मैंने कहा ना, ये बड़े लोग डरपोक है, लेकिन बच्चों के अंदर बहुत पावर है। दोस्तों, एक बच्चा पीछे से निडर होके हाथ ऊपर खड़ा करके बोलता है, I want to be a CID officer. What message he is giving to all the adult, educated, confident crowd? What is the message? The message is very clear. ये कोई नहीं बोल सकता तो मैं तो बोलूंगा। Message is very clear. Message is very very clear. Confidence बढ़ाओ। मेरे अंदर कॉन्फिडेंस है, तुम्हारे अंदर क्यों नहीं है? मैसेज इज वेरी क्लियर कि अगर आप स्टेज पे लोगों के सामने बात करोगे तो कोई टमाटर नहीं फेंकने वाला है। Message is very clear. Message clear है आपको सबको कि अगर वो बच्चा वहां से अपने dream के बारे में शेयर कर सकता है तो you must share. One more person please, one more person. Yes dear, I want to be an aeronautical engineer. Give him a huge round of applause please. One more kid, I want to hear her. How wonderful. Give her a round of applause please. Thank you. सबसे पहली चीज है पावरफुल, कंपेलिंग, जबरदस्त dream. अब आप जो भी पेरेंट्स यहां बैठे हैं उन बच्चों के माइंड में यही dream को 10 गुना बड़ा बनाने के लिए कार्यक्रम चालू कर दो। अगर आपको लगता है कि आपके पास लिमिटेशन है एज का, फाइनेंस का, फंड्स का, make sure those people never ever think about limitation. In fact मैं तो कहूंगा आपको भी लिमिटेशन के बारे में सोचने का जरूरत नहीं है। आपको अगर उड़ान भरनी है तो सबसे पहला है powerful, compelling, mind blowing, audacious, clear dream. सपना देखोगे तो सच होगा, सपना देखोगे तो सच होगा। दूसरा जो रिक्वायरमेंट है वो है willingness to put anything at the stake for that dream. एक कंपनी थी जिसका नाम है बोइंग। बोइंग कंपनी आज बहुत बड़ी कंपनी है। आप जितने भी एरोप्लेन्स देखते हो, एयरक्राफ्ट देखते हो अक्रॉस द वर्ल्ड, उनमें से 70, 80, 90% एयरक्राफ्ट किस कंपनी के हैं? बोइंग के। लेकिन ये बोइंग कंपनी बहुत छोटी सी कंपनी थी। ये कंपनी सिर्फ एयरक्राफ्ट बनाती थी अमेरिका की डिफेंस सर्विसेज के लिए। एक कंपनी थी जिसका नाम था डगलस एयरलाइंस, और डगलस एयरलाइन वो बोइंग कंपनी से कम से कम 10,000 गुना बड़ी कंपनी थी, बहुत पैसे वाली कंपनी थी, बहुत बड़ी, और वो पैसेंजर एरोप्लेन बनाती थी।
एक दिन इस बोइंग का सीईओ चेंज हो गया और जो नया सीईओ आया उसने अपने लोगों को dream दिया, जो मुट्ठी भर उसके लोग थे उनको एक सपना दिया उसने, यार बनना चाहते हो दुनिया की सबसे बड़ी aero aircraft manufacturing company? And सब लोगों ने कहा हां। एंड दूसरा उसने क्वेश्चन पूछा, क्या उसके लिए कोई भी कीमत चुकाने को तैयार हो? लोगों ने कहा हां। ये सीईओ जब आया तो उसने ऐसा डिसीजन लिया, उसने कहा कि जितनी भी हमारी कंपनी की नेटवर्थ है और जितने भी क्लाइंट से पैसा आता है, जो भी आता है, सब हम झोंक देंगे दुनिया का सबसे बड़ा जहाज बनाने में, जिसका नाम था बोइंग 707। कई लोगों ने, business के बड़े-बड़े पंडितों ने, business के बड़े-बड़े Coaches ने, सबने, हार्वर्ड वगैरह सब लोगों ने बोला ये तो नामुमकिन है, ये तो इम्पॉसिबल है, ये हो नहीं सकता, ये सीईओ पागल है। लेकिन इस सीईओ ने एक नहीं सुनी। जितना कंपनी का नेटवर्थ था उससे 100 गुना ज्यादा तो उसने लोन ले लिया और ऐसा एक्सपेरिमेंट करने में जुट गया जो एक्सपेरिमेंट अगर फेल हो जाता बोइंग का नामो निशान इस दुनिया से मिट चुका होता। ऐसा एक्सपेरिमेंट करने के लिए वो चालू हो गया। दुनिया ने फिर भी उसको क्रिटिसाइज किया। 10-12 साल की मेहनत एंड अरबों खरबों रुपया लगने के बाद फाइनली बोइंग 707 तैयार हुआ। और जब बोइंग 707 तैयार हुआ तो ये ओवरनाइट एक सक्सेस बन गया। बोइंग ने ओवरनाइट डगलस के कंपटीशन के लिए एक प्लेन उतारा एंड धीरे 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 करते करते बोइंग 707, 717, 727, 737, 747, 777 और 787 ऐसे करते करते अभी तक सीरीज चालू है, अभी तक सीरीज चालू है। Douglas got wiped out, Boeing became overnight success. लेकिन बोइंग ने उस सपने को पूरा करने के लिए अपना जितना भी पैसा, रिसोर्सेज थे, सारे झोंक दिए। Do you have the willingness to give everything possible to your dream? अगर हाँ तो आपका सपना सच होगा। The third and the most requirement, audacity to share that dream with others. क्या आपके पास साहस है उस dream को यहां खड़े होके हजारों लोगों के साथ शेयर करने का? जब आप दुनिया से ये dream शेयर करते हो तो दुनिया आपको याद दिलाती है बार-बार आपका dream क्या है। Do you have the power to share with your neighbor what is your dream? Do you have the power to share with your colleagues, with your friends, with your family members, with your you know, relatives? ये मेरा सपना है। अगर आपका सपना शेयर करने की आप में ताकत है तो ये बहुत आगे तक आप जाओगे। लेकिन कई लोग मुझे बोलते हैं जब भी मैं शेयर करता हूं ना, काम होता नहीं है। 100% ट्रू, ऑलराइट। जब भी आप शेयर करते हो आपके पास एविडेंस है, आपके पास बार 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 एविडेंस है कि जब भी आप शेयर करते हो आपका काम पूरा नहीं होता और धीरे धीरे आप कहते हो कोई शेयर मत कर। लेकिन let me tell you what happens exactly. जैसे ही आप शेयर करते हो किसी से, आपका डर चालू होता है और आप कहते हो अब नहीं हुआ तो, अब नहीं हुआ तो, और आप अपने माइंड में एक प्रेशर बनाते हो, बिल्ड करते हो, और वो प्रेशर हमेशा कहता है नहीं हुआ तो, नहीं हुआ तो, नहीं हुआ तो, और आप अपने माइंड में उसको कई बार नहीं होता हुआ देख लेते हो। और ये दुनिया, ये ब्रह्मांड, ये भगवान, ये तो कहता है तेरी जो इच्छा है वो ही मेरा हुक्म है। तूने कहा ये नहीं होगा, नहीं हुआ तो तू बार बार, दस बार, बीस बार, पचास बार तूने देख लिया अपने माइंड में उसको नहीं होता हुआ, तो ब्रह्मांड कहता है तथास्तु, नहीं होता है। एंड then हम कहते देख उसको बताया ना तूने, अब बिल्कुल नहीं हुआ, बिल्कुल नहीं हुआ। मैं कहता हूं रतन टाटा ने कम से कम पांच साल पहले बोला था या दस साल पहले बोला था एक लाख रुपए की कार बनाऊंगा, क्या नहीं आई क्या? उसको तो हजारों बद्दुआ लगनी चाहिए थी ना, उसको तो हर एक आदमी की बद्दुआ लगनी चाहिए थी, उसको तो उसके इतने सारे कॉम्पिटिटर्स, उनके एम्प्लॉइज, उनके एम्प्लॉइज, पूरा वर्ल्ड, पूरे न्यूज़पेपर, मीडिया, दुनिया के हर एक आदमी की बद्दुआ उसको लगनी चाहिए थी और वो उधर ही खलास हो जाना चाहिए था। एक बहुत बड़ी स्पीच दी थी मार्टिन लूथर किंग ने। मार्टिन लूथर किंग ने अमेरिका में एक स्पीच दी थी और उसने बोला था वी हैव अ dream. उस स्पीच का टाइटल ही है आई हैव अ dream. उसने बोला 1950 के दशक में, उसने बोला कि 60 के दशक में हम एक आदमी को चंद्रमा पे भेज देंगे। ये उस समय सिर्फ एक सपना था और लोगों ने कहा ये राष्ट्रपति ये पागल हो गया है, लेकिन उसने कहा I have a dream and he shared that dream with the whole world. Russia जुट गया उसको कंपटीशन देने में। रशिया ने अमेरिका से पहले आदमी को चांद पे भेजने का कोशिश किया था, but they failed and that's where America became the number one. They had a dream. दोस्तों जब dream है और उसको शेयर करते हो, कंपटीशन बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा, बट वही प्रेशर पॉजिटिव प्रेशर होगा और वही आपसे काम करवाएगा। सो, मैंने अभी तक बताया कि अगर आपको उड़ना है तो उसकी दो तीन रिक्वायरमेंट है। पहली बार आपको एक माइंड ब्लोइंग, पावरफुल, ऑडेशियस, जबरदस्त आपका सपना होना चाहिए। दूसरी चीज आपको क्या होनी चाहिए? Willingness to give everything possible behind the dream. And तीसरा, उस dream को दुनिया से शेयर करने की ताकत आपके पास होनी चाहिए। एंड चौथा, a giant leap of faith and inspiring action. जब वो dream आप देखो, जब वो सपना आप देखो, तो एक जबरदस्त एक्शन आपके बॉडी से, आपके माइंड से, आपके जहन से आना चाहिए और वो एक्शन आपको बहुत पावरफुल बना सकता है। वो एक्शन लेना जरूरी है। कई लोग dream देखते हैं लेकिन कहते हैं एक्शन अगले साल लूंगा। कई लोगों के पास सपना होता है लेकिन बोलते पहले कोई दूसरा करे उसके बाद मैं एक्शन लूंगा। कई लोग सपने देखते हैं लेकिन वो कहते हैं पहले एनालिसिस, एनालिसिस तो कर लूं, ये सही है कि नहीं है, और वो एनालिसिस के चक्कर में आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट dream है वो छूट जाता है। कई लोग कहते हैं कि मुझे dream तो देखना है लेकिन मेरी आदत थोड़ी सी परसेप्शन है, ये dream सही है गलत है क्या है, इतना सोचने में लग जाते हैं। मैं कहता हूं a giant leap of faith, एक ऐसा फेथ का डिसीजन, एक ऐसा कदम आपको उठाना पड़ेगा जो आपको बोले यस कर तो सही, कर तो सही, क्योंकि मैंने हमेशा अक्सर सुना है दोस्तों, आपको अपने सपनों की तरफ पहला कदम बढ़ाना है। आप अगर पहला कदम चलोगे, आपकी मंजिल आपकी तरफ 99 कदम चल के आएगी। आप बोलोगे मंजिल किधर से चलेगी, बट पॉसिबिलिटी है you take first step at least, and that first step should not be पहले देखता हूं इधर आगे कितना गहरा है। नो, कूद जाओ, जंप करो। You have to take a giant leap of faith, a giant leap of faith.